बड़ी और हम खबर के साथ तो आपको बता दे कि ओसकर्स 2023 अवार्ड सेरिमनी शुरू हो चुका है और बेस्ट आक्टर का अवार्ड आपको बता दे K.U. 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 An को बेस्ट आक्टर का अवार्ड मिला है इसके साथी जैमी ली को Best Actress का आवार्ड मिला है साथ साथ आपको बता दे भारत की निगाहे जो है भारत के जो कला प्रेमी है जो फैन से आपको बता दे उनकी निगाहे जो है इस वक्त RRR फिल्म पर ठीकी हुई है भारत की तरफ से कई आपको बता दी डॉकुमेंटरी है और खास्तोर पर फिल्म आरा रात पर सब की निगाहे ठीकी हुई है क्योंकि जो ओरिजिनल सॉंग है ना टो ना टो उसे भी नॉमिनेशन इसमें मिला है तो ये कई एहम दुल्चस्प खबरे लगातार जुड़ी हुई और आपको अपडेट देंगे सीधे लिए चलते हैं आपको हमारे निउस रूम जहां पर हमारी सायू की रागिनी इस वक्त हमारे साथ जूड़ गई है उनसे ज्यादा अपडेट ले लेते हैं सबसे पहले तो विवस को ये बताएए कि जो अभी नॉमिनेशन सुबह है कौन-कौन से वो अक्टोस हैं जोने बस्ट आक्टर का अवार्ड मिला और अब तक कितने लोग ऐसे हैं जोने ये अवार्ड अभी मिला है आज की जो सरी मनी अंटरवे है आज की जो सरी मिला है संक dop बढdle गबाला किभस इसके गी मुटिस्ट और अवार्ड मिला कहा विसस विवसरी का है we have great chances of winning that and apart from that the team of RRR, who has been on the US tour and not missing out on any ceremony whether it was the BAFTA, the L.A. Criticist Choice Awards, or the Golden Globes, they are still there, they are at the venue, and they will be performing live, which will be a great historic moment for India. में पहले बखने पनेस सक suppress and эпृट yौ1 यौ1 अ Сп herself में आप पाद करें टार μου राद है ilि को बकुषमि करें फार ब हम एं-थ एंड़ को ब О Soci में वाद आठार्गर एं-ब एंच कर्ज घद्धacement üzerine ौ2 इpi for best documentary feature film so we'll be having all eyes on that as well बिलकुल रागिडी आपसी यह भी जाना चाहेंगे two big wins for 2022 कि अगर बात करें American, जो comedy drama है उस film के बारे में भी आपसे बात करना चाहेंगे उनके लिए भी बड़ी उपलब दिये everything everywhere all at once everything everywhere all at once is definitely a big win it has been nominated for 11 nominations tonight and it is said that it will be taking away all the awards that it is nominated for it is a Korean film which it has it is based on a sci-fi genre and it will be taking it is said that it will be taking all the 11 nominations that it has been nominated for today बिलकुल रागिडी जिस तरीके से आपने देपका पादुकोर की बात की तो क्या ये देपका पादुकोर का वो लुक भी बहुत वारल हो रहा है खास तवर पर और इंडियन अगर फिल्म इंडिस्टी की बात करें खास तर पर अगर इंडिया की बात करें तो निश्वत तर पर ये बहुत ही प्राइट का मोमेंट है कि देपका पादुकोर वहां पर पहुंची हुई है और अवाद देंगी अट्यूख इंडिस्टा अवाद अगोद तरो पादब एंडिस्टा अवाद पर इंडिस्टे एंडिस्टी लूट वाले खूग तर शवाद पर अबाद विल्टlica was also the one who unwield the FIFA World Cup trophy and she will be presenting the award tonight. So definitely a big moment for her and as well as India.